प्रेंट्स आप सभी का स्वागत है दाइस्टेडी अड़ापर और देखे बहुत इंपोर्टेंट वीडियो में सुरू करने जा रहा हूं इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे भारत की जो प्रमुक एयरलाइन्स हैं उनके बारे में जानेंगे और जो इंपोर्टेंट एयरला रहा हूं और इसी वीडियो में वो सब आपको याद भी हो जाएंगे तो जल्दी से आप इस वीडियो से जुड़ जाईए और शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों को ताकि यह वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच चाके तो जितनी भी एयरलाइन्स है भारत में प्राइवेट एयरलाइन्स हैं जो भी गवर्मेंट की एयरलाइन्स हैं उनके जो भी छोटे-छोटे रीजनल एयरलाइन्स हैं तो वो कहां से अपना संचालन कर रही है उस सब को जो है बताता हुआ मैं चलूँगा तो जैसे आप देख सकते हैं कि कुछ एयरलाइ Limited ये सब airlines हैं और इन airlines के बारे में हम देखने वाले हैं कहां इनका headquarter है कौन अभी इनको run कर रहा है इनके CEO कौन है चेर्मेन कौन है तो चलिए start करते हैं जल्दी से इस वीडियो को और सबसे पहले आ जाते हैं हम Air India पर जो हमारी सबसे पहली जो airline है जो government की airline थी अभी इसका निजी करन होने जा रहा है तो Air India जो है ये इसका headquarter कहां पर है तो सबसे पहली चीज आती है Air India का headquarter कहां पर है तो Air India का headquarter है दिल्ली के अंदर ठीक है इसका अगर मैं सुभांकर की बात करूँ जो इसका जो लोगो है तो वह तो महराजा है यह आप देख सकते हैं महराजा इसको लोगो होता था और अभी इसके CMD है राजीव बनसल तो Air India के CMD है राजीव बनसल और दिल्ली में नई दिल्ली में इसका headquarter है महराजा इसका लोगो है तो यह भारत की पहली airline है गौर्मेंट के अंडर थी 1951 से ही ठीक है गौर्मेंट इसको कंट्रोल कर रही है अब इसका नेजी करन होने जा रहा है इसकी कैई सारी ब्रांचीज भी बन गई है वो हम आगे देखेंगे तो कौन-कौन से इसकी ब्रांचीज है उसके बाद दूसरी जो एयरलाइन है होजल फ्री अफोर्डेबल यह इसकी थीम है है एड़ क्वाटर कहां है गुरुगाम में और इसके जो सीओ है वो है राहुल भाटिया इसके सीओ है तो यह इंडिगो है इंडिगो का लोगो आप देख सकते हैं ठीक इस तरह का लोगो है नेक्ट एयरलाइन की मैं बात करता हूं यह एयर इंडिया का ही जो है एक ब्रांच है एयर इंडिया एक्सप्रेस कोरियर वगेर ले जाने की सर्विस है तो यह एयर इंडिया की ही ब्रांच है एयर इंडिया एक्सप्रेस तो इसका जो हेड़ क्वाटर है वो कहां पर है इसका हेड़ क्वाटर है कोची केरल मे और इसके CEO है प्रदीप सिंग खरोला इसके CEO है प्रदीप सिंग खरोला यह आपसे पूछ सकता है इसकी अगर थीम पूछी जाएगी आपसे तो इसकी थीम है simply priceless थीम क्या है simply priceless तो यह delivery वगेरा के जो sector है जो की airplane के थूरू जो delivery service होती है उसमें यह काम करती है ठीक है तो with spice jet का पहले जो logo होता था वो इस तरह का logo होता था जो उपर यह logo दिखाया है और नीचे वाले अभी जो का logo है वो कुछ इसता है ठीक है तो पहले इनकी team होती थी flying for for everyone, flying for everyone, यह इसकी theme होती थी, अभी जो इसकी theme है, वो है, hot, ठीक है, red, hot, spicy, यह इसकी theme है, red, hot, spicy, ठीक है, तो इसका भी headquarter कहांपे है, जहांपे indigo का headquarter था, guru gram, हरियाना में, इसके co है adjusting, यानि indigo का और spice jet, दोनों का है, जो headquarter है, वो कहांपे है, वो है गुरुगराम हुरु हर्याणा में यहां तक कलियर हो रहा है तो लाइक कर दें और वीडियो को शेयर करते रहें आगे की गो ताप में कोई इसका एयर का किया है थीम फलाइ स्मार्ट इसका एडिक्वारटर कहा पर है इसका हेडिक्वारटर है मुम्बई में चीओ कौन है यह गोसिक Will Cann जो इए स्मार्ट यह स्मार्ट ऐसे इसके इसक इसका है द्याले में पर जो हो गई हुम वो है Air Asia Air Asia जो Airlines थी यह Malaysia की Airlines थी उसकी इंडिया में जब ब्रांच खुली तो Tata के साथ इन्होंने मर्ज किया तो Tata के साथ इन्होंने Joint Alliance बनाया और उसके साथ Alliance बना करके एक Joint Venture यहाँ पर खोला जिसका नाम तो वही है जो इसका Malaysia में नाम है Air Asia Malaysia यहाँ पर Air Asia इंडिया हो गया है ठीक है तो इतनी बात किलियर हो रही है Air Asia Malaysia से ही Air Asia इंडिया जो है यह इनका Joint Venture है Tata के साथ इसका Headquarter कहाँ पर है Bangalore करनाटक में इसका Headquarter है ठीक है बैंगलोर करनाटक के अंदर इसका Headquarter है इसके Chairman है S. Ramadurai S. Ramadurai इसके Chairman है ठीक है तो यह लोगो आप देख सकते हैं इसका लोगो है Air Asia का Next जो Airline है वो है विस्तारा इसके बारे में बात करें है विस्तारा विस्तारा का लोगो जो है यह दोनों लोगो यूज करता है विस्तारा एक White Background के साथ इस तरह का एक जो है यह Brown से Background के साथ इसका लोगो है तो इसकी Theme यह भी Tata का Joint Venture है जो इन्होंने C.I.A. के साथ सुरू किया था ठीक है Tata और C.I.A. का Joint Venture है Flying the New Feeling इसकी Theme हो जाएगी यह Theme है क्या Theme है Flying the New Feeling अच्छा Headquarter कहाँ पर है Headquarter वहीं है जहाँ पर Go Air का था Indigo का है और जहाँ पर जो है यह Private Airlines के जो विस्तारा के यानि गुर्गाम में तीन के हो गए ठीक है तो तीन के जो Headquarter है वह कहाँ है गुर्गाम हरियाना में भासकर भट इसके CEO हैं भासकर भट इसके CEO हैं ठीक है यहां तक के लिए और यह चीज़ें देखिए और कौन सी Airlines है नेश्ट एयर डकन एयर डकन को जो है यह चार्टर में भी काम करती है चार्टर होते हैं जिनको आप अगर बुक करते हैं एक तो होती है आपकी सेड्यूल बुकिंग जिसमें आपके साथ और भी पैसेंजर जाते हैं वो सब सबने अलग-अलग बुकिंग करी होती है वो है दिनको एकार सेड्यूल में भी काम करता है तो ये तो एयर डकन की सेड्यूल है तो इसके जो स्फीघ 50 circle live गए में इसका है यह कमभाराश्र में है महराश्राश्ट में और योयर इसकी सीघ्र वह ही दिखा देता हूँ, यह ĐACAN Charter, नफकें चार्टर जो है, इसकी Charter Service है, डककन चार्टर जो है, ओए टकन की Charter Service है, पस इसका Headquarter मुंबई में नहीं था है, इसका Headquarter कहां पर यह है, बैंगलॉर, करनाटक के अंदर है और Theme वही है Simply Fly, ठीक है इसमें आपको पूरा plane book करना पड़ता है चार्टर में जो पूछ रहे हैं चार्टर क्या होता है कि आप जैसे बड़े-बड़े celebrities होते हैं या कोई film का crew जाता है तो अब वो कहीं जाएंगे तो जब वो shooting shooting खतम कर लेंगे तो फिर उनको लेकर के वो book करते हैं तो plane book करने की बात होती है वो charter service बोलते हैं उसको ठीक चाहिए आप पांच लोग हैं चाहिए दस लोग हैं या आपके सो लोग हैं देड़ सो लोग हैं आप पूरा plane book करें और आप उसमें जाए ठीक है तो यह थोड़ी महंगी service है जो बड़े celebrities लोग है या जो बड़े लोग हैं वो book करते हैं उनके लिए charter service है तो बैंगलोर करनाटक में इसका headquarters है और जो CEO है वो दोनों के सेम ही है जी यार गोपिनाथ CEO दोनों के जो है डखकन और डखकन चार्टर के ठीक है तो बाकी की बात कर लेते हैं क्लियर हो गया न हाँ अब दूसरी जो private है blue dirt का आपने नाम सुनाओगा blue dirt जो है यह इसमें भी काम करती है blue dirt क्या की जो कोरियर वगएरा delivery के में तो blue dirt का aviation भी है blue dirt aviation limited और इसका जो headquarter है वो है चेन नहीं तमिल नाडू में इसके जो CEO है वो है तुसार जानी इसके CEO है ठीक है तो blue dirt जो है किसमें काम करती है blue dirt जो है कोरियर वगएरा parcel करने में इसमें भी काम करती है तो वहाँ से याद रख लेंग की बात करें पवन हंस जो है यह government की company है गौर्मेंट ने इसको बनाया है 2010 के अंदर पवन हंस को बनाया गया था ठीक है और पवन हंस जो बनी है इसका headquarter नौएडा उत्तर प्रदेश में है और इसके जो CEO है वो है BP Sarma और यह किसने government of India का enterprise है जो शुरू किया गया था इसके एक और बहुत important company बनाएगी आज कल काफी चर्चा में sea plane service के लिए जल हंस तो पवन हंस की ही जो है ब्रांच है जल हंस जल हंस क्या है sea plane जो पानी में उतरता है तो वह पानी में उतरता है और पानी से ही land जो है fly करता है वहीं से अपना उसका runway यूज करता है water को ही as a runway यूज reference से वह कहां तक जाएगा निर्मदा तो यह पहली जो sea plane service है वह अभी स्टार्ट नहीं हुई है यह स्टार्ट हुई थी सन 2012 में जब प्रफुल पटेल जो है वह मंत्री थे ठीक है एर एरपोर्ट के इसमें क्या बोलते हैं वायू परिवैन मंत्री थे तो उस समय उन्होंने में वह स्टार्ट की और आज भी उसके CEO वही है ठीक है अभी मैं को आगे डिसकस करूंगा तो जल हंस जो service है यह 2012 में स्टार्ट हुई थी और यह पहली company है जो अंडवान निकोबार में headquarter देखो मैं आपको दिखा देता हूं चली पहले इसी की बात कर लेते हैं तो यह पह महीं पर है और प्रफुल पटेल इसके जो है अभी भी CEO है यह उससा में जो है मंत्री थे इस क्या बोलते हैं हमारा जो airport का जो airlines को manage करने वाला department है मंत्राले है उसमें ठीक है तो विमान सेवा मंत्राले में यह हमारे मंत्री थे और इसके बाद जो है यह जल हंस की जो service है यह सुरू में अंडमान में सुरू की गई थी और वहां पर सी प्लेन जो है यह service देते थे अभी हाल फिलाल में हमने देखा कि इन्होंने कहां पर एक route सुरू किया है एहमदाबाद सावरमिती रिवर्फरेंट से ले करके निर्मदा सर्दा सरोर बान तक जहां पर की सर्दार ब हम बात कर रहे थे डक्कन चार्टर की वह कंप्लेट होगे अब आते हैं एलियांस एयर जो है यह क्या है इसका थीम है connecting इंडिया यह भी एयर इंडिया का ब्रांच है एलियांस एयर और जो की इसके भी जो CEO है वहीं है प्रदीप खरोला जो एयर इंडिया एक्सप्रेस के भ एलियांस एयर भी एक एयर इंडिया का ही ब्रांच है थिक है है नेक्सेक्व ट्रूजट जो ढट्रूजट है यह रीजनल ऐर लाइनस है वहर के रिजनल राये हैं इसका हैडोगवाटर हैधराबाद में है और हैदराबाद अंदर पर्देश के अंदर इसके CEO है विशोक मान सिंग और थीम है truly friendly बारे में बात नहीं किया तो इसके अभी बता जैता हूँ fly divine जो है यह यह लूर एक्सेप्सनल इसकी थीम है विजम इकसेप्सनल ये रीजनल एयरल्ण से जो की मध्यपरदेश के अंदर है ठीक हैं मध्यपरदेश की रीजनल एयरलाइन है छेतरिय ये जोस होती है और-'d इरी मैं जो इसमें टीन जो हैं रिज्नल एरिंस है और बाकी हमने जलहंस जो है इंडिया की पहली फाली जान है जो कि सी प्लेंड की सर्विस है अगर आप रहना जो कि एयर आप पहलिक करके इनको याद कर लेंगे क्योंकि आपके एक्जाम में जरूर हेड़कोर्टर तो अक्सर पूछ लिए जाते हैं एक नंबर में वह हेड़कोर्टर या थीम अगयरा पूछ लेते हैं तो इनको अच्छे से याद कर लिजेगा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरू क करें शेयर करें और कमेंट करके बताएं यह वीडियो कैसा लगा और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिजे थैंक्यू गाइस थैंक्स फॉर वाचिंग